Hello students, welcome to Magnet Brain. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। Myself Neha Verma from Magnet Brain. Students, Magnet Brain एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां आपको Kindergarten मींस केजी से क्लास ट्वेल्व तक आपको आपके पूरे सिलेबस का वीडियो मिलता है स्टूडेंट्स। और हाँ स्टूडेंट्स, यहाँ पे टीचर्स आपको एक दो चैप्टर या एक दो टॉपिक पढ़ाकर आपसे किसी भी पेमेंट की डिमांड बिल्कुल नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि Magnet Brain free of cost channel है, मतलब यहाँ से पढ़ाई करने का आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना पड़ता। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए हम अपनी आज की स्टडी शुरू करते हैं। हम कर रहे हैं हिंदी में मात्राएं, स्वर की मात्राएं स्टूडेंट्स, है ना, जिसमें से हम आ की मात्रा, छोटी ई बड़ी ई, छोटा ऊ बड़ा ऊ, ऋषि, ओ की मात्रा, औ से औरत की मात्रा पढ़ चुके हैं। तो आज हम पढ़ेंगे अंग की मात्रा। स्टूडेंट्स, अंग की मात्रा क्या होती है? रिमेंबर, अंग से अंगूर, अंग से अंगूर, अंग, अंग की मात्रा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये मात्रा कैसी होती है, कहाँ लगती है, इसके कैसे शब्द होते हैं, ये हम देखेंगे आज। ओके, तो चलिए पढ़ते हैं अंग की मात्रा। सो स्टूडेंट्स, ये देखिए अ और ये ऊपर मात्रा, ये होती है हमारी अंग की मात्रा। ऊपर जो आपको बिंदी, जो डॉट दिख रही है, वो है हमारी मात्रा। ओके स्टूडेंट्स, तो ये इसको हम, इसका जो उच्चारण होता है वो कैसा होता है? अंग, न, न का साउंड आता है, अंगूर, अंगूर, न का हल्का सा साउंड आ रहा है आपको, है ना। लंगूर, लंगूर, लंग, है ना। तो जो हल्का सा न का साउंड है वही है आपकी अंग की मात्रा का उच्चारण। ठीक है, तो चलिए ये लगती कैसे है? मान लीजिए ये है हमारा क से कबूतर, इसमें जो मात्रा लगेगी वो आपकी ये ऊपर लगेगी, तो ये हो जाएगा कंग, है ना, कंग। फिर मान लीजिए ये ख है, इसमें जो मात्रा लगेगी वो ऊपर लगेगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अंग की मात्रा हमेशा अक्षर के ऊपर लगती है और ये एक डॉट की तरह होती है, छोटी सी बिंदु। ओके स्टूडेंट्स, और इसका साउंड हल्का सा न, अंग, न का साउंड आता है। ठीक है, अंगूर, न हल्का सा न आपको सुनाई दिया, लंगूर। ठीक है, तो ये है किसका, अंग की मात्रा का उच्चारण। राइट स्टूडेंट, तो ये लगती है कहाँ, अक्षर के ऊपर और एक बिंदु की तरह होती है। राइट, अब देखिए ये स्टूडेंट्स है जोड़ों, किसके, अक्षरों के जोड़ों। क ख ग घ अंग, ये सब क्या है, ये व्यंजन है, इनमें लगती हैं मात्राएं, स्वर की मात्राएं। तो अगर हम इसको देखेंगे क प्लस अंग की मात्रा, तो क्या हो जाएगा, कंग। ये क्या हो गया, कंग, न का साउंड आ रहा है। ख प्लस अंक की मात्रा खंग, राइट। ग प्लस अंक की मात्रा गंग, राइट। घ प्लस अंक की मात्रा घंग। ऐसे आप लग पूरा कर सकते हो, जिस भी अक्षर में लगेगी तो उसमें न का उच्चारण आएगा साथ में, ठीक है स्टूडेंट्स। तो कंग, राइट। और ये क्या होती है? ऊपर एक बिंदी, ऊपर अक्षर के ऊपर जो डॉट लगती है वो होती है अंक की मात्रा, और उसका जो उच्चारण आता है वो हल्का सा न की तरह आता है, ठीक है स्टूडेंट। चलो अब हम आगे कुछ शब्द देखते हैं अंक की मात्रा वाले। ये देखिए, ये क्या लिखा हुआ है? ह, हल वाला ह, ह में अंक की मात्रा हंस, हंस। सुनाई दिया आपको न का साउंड? हंस, न का साउंड सुनाई दे रहा है, हंस, है ना, ये हंस होता है, ठीक है स्टूडेंट। तो इसका साउंड फिर से बोल के देखिए मैम के साथ, हंस, न का साउंड आया आपको। हमने कहीं पे भी न नहीं लिखा है, लेकिन ये जो अंक की मात्रा है इसका जो उच्चारण आता है वो न का आता है। जल्दी से हम ऐसा नहीं बोल रहे, हम हंस ऐसे नहीं बोल रहे, हम क्या बोल रहे हैं? हंस, हंस। हल्का सा ह के ऊपर ना का साउंड आ जाता है, ठीक है, ना का उच्चारण आ जाता है, हंस, राइट। चलो अब आगे बढ़ते हैं। ये देखिए अब ये क्या है? क, क में अंक की मात्रा, घ, घ में आ की मात्रा, तो क्या हो जाएगा? क के ऊपर न का साउंड, कंगा, कंघा। क्या हो गया ये? कंघा, कंघी करने वाला कंघा, ठीक है। तो क के ऊपर अंक की मात्रा लगेगी तो ये क्या हो जाएगा? कंघा, ठीक है। हल्का सा न का उच्चारण आएगा आपको क के ऊपर। तो स्टूडेंट जिस भी अक्षर के ऊपर अंग की मात्रा लगती है वहां पे हल्का सा आपको न का उच्चारण सुनाई देगा। न से नल होता है ना, वो वाला न, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। यस, तो अब इसको रीड करिए। प, त, त के ऊपर अंक की मात्रा तो क्या हो जाएगा? पतंग, पतंग, है ना, पतंग, राइट स्टूडेंट। पतंग किसके ऊपर लगी है अंक की मात्रा? त के ऊपर। त और ग के बीच में समझ लीजिए तो क्या हो जाएगा ये? पतंग, राइट। तो ये हमारे कुछ शब्द थे, कंगा, उसके बाद हमने क्या देखा? हंस देखा, हमने पतंग देखा, तो इन सब में अंग की मात्रा लगी हुई है। ओके, चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। यस, सो स्टूडेंट इससे पहले हमने क्या देखा था? हमने अक्षर का जोड़ो देखा था। अब ये है जोड़ो शब्दों का जोड़ो। अक्षर मिलके क्या बनाते हैं? शब्द बनाते हैं, और शब्द मिलके वाक्य बनाते हैं। तो यहां देखिए, प, प में अंक की मात्रा च, तो क्या हो जाएगा? पंच, पंच। प के ऊपर न का हल्का सा आपको साउंड सुनाई दे रहा है, पंच, न, ध्यान से सुनिए, पंच, है ना? तो ये हो गया पंच। अब ये क्या हो गया? अ, अ के ऊपर अंग की मात्रा अन, ड, ड में आ की मात्रा डा, अंडा, अंडा। न का उच्चारण सुनाई दिया, अंडा, ठीक है। अलग से हमने न कहीं नहीं लिखा है, लेकिन उच्चारण में हम क्या बोल रहे हैं? अंडा, ओके, क्योंकि अंग की मात्रा लगी हुई है ऊपर, राइट। यहां देखिए ग, ग के ऊपर अंग की मात्रा तो क्या हो जाएगा? गंग, ग, ग में आ की मात्रा गा, तो क्या हो गया ये? गंगा, गंगा, ठीक है। अब आगे देखो ल, ल के ऊपर अंग की मात्रा लंका, क में आ की मात्रा लंका, ठीक है। न कहीं नहीं है लेकिन उच्चारण सुनाई दे रहा है आपको, लंका, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये कुछ शब्द थे जो हमने जोड़ के बनाए अंग की मात्रा वाले, राइट। पंच, अंडा, गंगा, लंका, ओके। तो ऐसे आपको कहीं पे भी अगर ऊपर मात्रा दिखे, मींस ऊपर डॉट दिखे, तो समझ जाइए वो अंग की मात्रा है। अंग क्या होता है? अंग से अंगूर, और ये अक्षर के ऊपर लगती है एक छोटी सी बिंदु की तरह, राइट। चलो अब आगे बढ़ते हैं। यस, अब हम कुछ शब्द देखेंगे चित्रों के साथ जो अंक की मात्रा के शब्द हैं और उनके चित्र भी देखेंगे। तो पहला क्या दिख रहा है आपको? प, प में अंक की मात्रा पंग, ख, ख में आ की मात्रा खा, पंखा, पंखा। तो ये है आपका पंखा। ओके स्टूडेंट्स, प के ऊपर अंक की मात्रा लगी है जिसका उच्चारण न की तरह सुनाई देता है, तो ये क्या हो गया? पंखा, राइट। चलो अब आगे पढ़ो। ल, ल में अंक की मात्रा लंग, ग, ग में बड़े उ की मात्रा गूर, लंगूर, लंगूर, है ना। ग में बड़े उ की मात्रा है तो हम उसको खींच के बोलेंगे लंगूर, राइट। तो ये है लंगूर। ओके स्टूडेंट, अब आता है ज, ज में अंक की मात्रा जंग, गल, जंगल, जंगल। कहाँ है जंगल? ये है जंगल। ओके, अब देखिए झ, झ में अंक की मात्रा झन, ड, ड में आ की मात्रा डा, झंडा, झंडा। ये है हमारा तिरंगा झंडा, है ना स्टूडेंट। तो ये थे हमारे कुछ अंक की मात्रा वाले शब्द, साथ में उनके चित्र भी, ठीक है। तो देखा आपने कैसे अक्षर पे मात्रा लगी, अक्षर मिलके शब्द बने और शब्द मिलके क्या बनाते हैं? शब्द मिलके बनाते हैं वाक्य, जिन्हें हम सेंटेंसेस बोलते हैं। तो चलिए ये कुछ सेंटेंसेस हैं जिनमें अंक की मात्रा है, हम इनको रीड करते हैं, आप भी साथ में रीड करिए। ख, ख में आ की मात्रा खा, ख ख में आ की मात्रा खा, खा खा, ख नहीं है, खा, क्योंकि आ की मात्रा लगी है। खा खा, अ अंक के ऊपर क्या है? अंग की मात्रा। खा खा अंगूर, ग में बड़े उ की मात्रा है ना, ये कौन सी मात्रा होती है? बड़े उ की मात्रा, ये छोटे उ की मात्रा होती है। ओके, खा खा अंगूर, ख ख में छोटे उ की मात्रा, ये कौन सी मात्रा थी? छोटे उ की मात्रा। खा खा अंगूर, खुश है लंगूर, है, है में कौन सी मात्रा लगी है? ए की मात्रा, ए ऐनक वाली, ठीक है। खुश है लंगूर, राइट। अ आ में आ की मात्रा आ, ए, ग ग में आ की मात्रा गा, आएगा हंस, ठीक है। खा खा अंगूर, खुश है लंगूर, आएगा हंस, ठीक है स्टूडेंट। तो ये थे वाक्य जिसमें अंग की मात्रा और भी मात्राएं लगी हैं, जैसे बड़े ओ की मात्रा, छोटे ओ की मात्रा, ऐसे ऐनक वाली मात्रा, राइट स्टूडेंट। तो ये थी हमारी कौन सी मात्रा? अंग से अंगूर वाली मात्रा, राइट स्टूडेंट। ये कैसी होती है? ये अक्षर के ऊपर लगती है और इसका साउंड, इसका उच्चारण हल्का सा न की तरह आता है। अंगूर, हंस, कंघा, ठीक है, झंडा, राइट। हल्का सा अक्षर के ऊपर छोटा सा न का उच्चारण, न का साउंड सुनाई देता है, ठीक है स्टूडेंट। तो ये थी हमारी अंग की मात्रा, राइट। आप पूरा वीडियो अच्छे से देखो और समझो, उच्चारण करके देखो, आपको मात्रा समझ में आ जाएगी स्टूडेंट। इस पूरे वीडियो का एक्सप्लेनेशन आपको Magnet Brains की वेबसाइट पर मिल जाएगा। जैसे ही आप class senior kindergarten Hindi choose करोगे, आपको ये मात्रा, इससे पहले हम जितनी मात्राएं पढ़ चुके हैं सब मिल जाएंगी, राइट स्टूडेंट। और ये सब आपको मिलता है Magnet Brains पर। यहाँ पर आपको Kindergarten मीन्स केजी से क्लास ट्वेल्थ तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है स्टूडेंट्स, है ना। तो देखो वीडियो अच्छे से, मात्राएं देखो, बार बार देखो, क्योंकि जितने अच्छे से आप मात्राएं देखोगे, अगर आप मात्राएं समझ गए तो आप हिंदी पढ़ना और लिखना अच्छे से सीख जाएंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए नेक्स्ट मात्रा हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Till then bye bye, take care.